खबर जाने पूरे जहारखंड और 20 विदे से पहला खबर है राची से आईजी साकेत कुमार सिंग को मिला पुलिस पदक धनबात के निरेश सिंग हत्याकान में पुलिस टीम का क्या था मार्ग दर्सन जहारखंड पुलिस में आजी ओपरेशन के पद पद अस्थपित आईप सेवा के लिए पुलिस पदक से समानित क्या गया है वर्स 2002 बैंच के आईपेस अधिकारी साकेत कुमार सिंग मूल रूप से बिहार के रहने वाले हैं वह अपने सरल सभा मिलांसार व्यक्तित्व और कम्यूनिटी पुलिसिंग को जमीन पर उतारने वाले इमांदार अधिका सब्सक्राइब साकेत कुमार सिंग ने कभी किसी निर्दोस को कामनी उल्जहन में फसने नहीं दिया खबर्या राची से राची से पूने वारान से और लखनों के लिए जल्द सुरू होगी विमान सेवा राची के विर्सा मुंडा एरपोर्ट से जल्दी लखनों वारान से और पूने के लिए विमान सेवाएं सुरू होने वाली हैं राची सांसर संजय सेट ने बताया कि इस सं उड़ाने भरेंगे कबराय राची से राजपाल दुरुपदी मूर्भू ने तीन डीसी समय चोदर पदाधिकारियों को किया सम्भानित बुली राष्ट के परति दायत्यों को समझे नागरी राष्ट मददाता दिवस के आसर पर सुमबार को राजपाल दुरुपदी मूर्भू ने राची सिंडगा पश्चिमी सिंभू के डिक्सी समय चोदर पदाधिकारियों को सम्भानित किया इस दोरा राजपाल ने पहली बार मददाता सुची में नाम सामिन होने वाले युव सकों से की अपील स्मार्ट सिटी मिसन के तहर जारकन के राजधानी राची को विखसित किया रहा है स्मार्ट सिटी राची में निवेश की काफी गुंजाइस है इसके मद्देनेजर निवेशकों को आकरसित किया रहा है इसी उद्देश को लेकर सुमबार को धनबाद के न अच्छी तरह से जानते हैं उन्होंने धनबाद के लोगों से राची इसमा सिटी में निवेश करने की अपील की है अगले साथ दिन तक बदलता रहेगा मोसम का मिजाई 30 जन्वरी को होगी जमाजम बारिस जारकन का मोसम तेज से बदल रहा है स्वंबार की सुबह में कोहरा वह धून चाय रहे वहीं दिन में आस्मान बादलों से घिरा हुआ था निम्तम तापमान में भी अनुमान से अधिक विर्धी दर्ची गई है जारकन के जमसेदपूर में एक लाग से अधिक का था लक्ष महज इतने परिवार के गिरीन रासन कार्ड को ही मिल सकी है सुईक्रिती जारकन के पूर्वी सिंभूम जीले में ही बलकि सुब्य में अब भी गिरीन कार्ड बनाने के तैयारी पूरी नहीं होने का मामला परकास में आया है इसी वज़े से कार्ड बनाकर काडधारी कोट देने और उक्त कार्ड के आधार पर रासन वितरन शुरूप करने में देरी होना तै हो गया है सुत्रों के मताविप पूर्वी सिंभून जीले में 15 जनवेर तक अब तक मातर 4,306 परिवार का ही गिरीन रासन कार्ड बन पाया है जबकि जीले में गिरीन रासन कार्ड के लिए 1,4307 लोगों के रासन कार्ड बनाने का लक्ष दिया गया था इसमें सहरिच्षेत्र में 57,000 लोग सामील हैं रामगर की बेटी ने जीले का नाम क्या रोसन राजस्तर्य राइफल सुटिं में जीते 5 गोल्ड मेडल रामगड की बेटी एसीना आलवा ने जहारखंड राजस्तरिय राइफल सूटिंग जैंपियनसिप मुकाबले में रामगड जीला का आर्मी इसकुल में दस्मी की छात्रा है इनके पीता रंजित आलवा पी आर्सी में आर्मी पदा निकारी के रूप में कायरत है अब खबर देश दुनिया और देश की पिप्रिन ने योजनाओ साकील गर्ल से बात करेंगे पीएम नरेंद मोधी चानिये पूरी दुनिया में फ्हेमस बिहार की बेटी की जिंदगी कितनी बदल गई लॉक्डाउन में साकील गर्ल के नाम से फेमस हुई बिहार की बेटी जोती पासवान से आज पधान मंतिर नरेंद मोधी वीडियो कांफरेंसी के माध्यम से बात करेंगे जिनके संघर्ष को अमेरिकी प्रिसिडेंट रहे डोनाल टरम की बेटी इवाका ने भी सलाम किया था साथ ही इसके लिए उन्होंने ट्विट किया था इसके बात हुओ सेलिबेटरी सी बन गई ऐसे में आज हम आपको जोती के संघर्ष की कहानी बताएंगे दुबई में जाकर देश का नाम रोशन करेगा बिहार का छोरा अंतराश्टिय खेलों में हुआ चैनित बिहार का एक छोरा दुबई में जाकर अपने गर परिवार के साथ-साथ राजिय और देश के नाम रोशन करने वाला है रसुलपूर्थाना चेत्र की बनपूरा पंचात के घुरा पाली गाओं का छोरा अनुश कुमार सिंग अब अन्तराष्टिय वलीबूर खेल में भारत का पर्चम लाहराएगा COVID-19 वैक्सिनेशन के लिए अमेरिका में अपनी जगा देगा Google सुन्दर पीचाई ने बताया अमेरिका में अपनी जगा उपलब्द कराईगी उन्होंने इसके साथ ही टीके को लेकर जनकारी के प्रसार के वास्ते 15 करोर अमेरिकी डोलर भी ज्यादा रकम कर्च करने की प्रतिबदता जाता ही है सिक्किम में खदेडा गया तो फिर सांती का राग अलापने लगा चीन भारत को दे रहा सिक्ख लदाक से लेकर अरुमाचन पर्दिश तक सिमा चित्र में घुस्पेट की ताक में बैठे चीन की चोरी अब भारत ने पकड़ ली है वो उल्टा सिक्ख देने लगा है चीन के परदगता में भारत से एक पक्चिय कदम न उठाने के लिए कहा है दरसल सिक्खिम के नाकूला में चीनी सैनिकों की घुस्पेट की कोशिस को भारतिय सेना ने नकाम कर दिया था और दोनों पक्चों के बीच मामूली जड़ब भी होई थी चीन की चाल से नेपाल में तेजी से बदल रहे है घटनकरम भारत के एक्टिव रूल की जरूरत रिव्यार को पार्टी से निकाल दिया साम होते ओते परचन को नेपाल के चुना आयोग ने कराला धटका दे दिया और पीएम ओली को बर्ताकी को खरिच कर दिया विसेशिगों का कहाना है कि नेपाल के तेजी से बदलते घटनकरम में चीन के हस्तेशेव से असिता बढ़ रही है और भारत के एक्टिव होकर काम करने की जोरत है दूबाई में 75,000 स्क्वाइर फुट में बन रहा भब्बे मंदीर सामने आए अधभूत तस्विरे दूबाई में हिंदूों के लिए बने एक मंदीर का सुबारम अगले साल दिवाली तक लिया जाएगा मिडिया रिपोर्ट के इसकी जानकारी दी गई है बिते साल अगस्त में महामारी के दोरान इस मंदीर की नीव रखी थी दूबाई के सामुदाईक विकास प्राधिकरन के मुताबिक सहर के जेबेल अली इलाके में गुरू नानक सिंग दरवार के समीप इस मंदीर का निर्मान क्या जा रहा है जो की दूबाई में सिंधी गुरू दरवार का विश्तार है चीन से लोन लेकर लोन चुका रहा इमरान खान टूटर पर गुझा पाकिस्तान बन रहा चीन का गुलाब नया पाकिस्तान बनाने का वादा करके सत्ता में आये पधान मंत्री इमरान खान नियाजी देश को कर्ज के मकडा जाल में फसाने की पूरी त्यारी कर चुके हैं हालत यह है कि इमरान खान को अपने देश के संस्थापक मोहमद अली जिन्ना की पहचान को भी गिर भी रखना पड़ रहा है कंगाल पाकिस्तान को अपने कर्ज को चुकाने के लिए अब लोन लेकर लोन देना पड़ रहा है पाकिस्तान की ये कंगाली अप टूटर पर टॉप ट्रेन पर हो रही है और लोग कर रहे कि पाकिस्तान चिन का ओपनिमेस बनने जा रहा है RJD के भोट बैंक में BJP ने शुरू की सेंवारी नेता बोले स्वार्थी लोगों से हमारा कोई वास्ता नहीं BJP ने बिहार की स्यासत में अपनी पकर मजबूत की वकायत देच कर दिया खास तोर पर पार्टी की और से यादव भोट बैंक को साधने की त्यारी चल रहे है इसी कड़ी में BJP ने RJD के बड़े नेता पुर्व सांसत रहे सिता राम यादव को पार्टी ज्वाइन कराने का पैजला लिया है 27 जनरी को सिता राम यादव BJP ज्वाइन करेंगे राजीव सुकला ने भारतिये खिलाडियों के धर्म को लेकर किया टूइट गलत बताया वांसिक्टन सुन्दर का धर्म फैंस ने उन्हें लताड़ा दरसल राजीव सुलका ने अस्टिल्या के खिलाब टीम इंडिया के जीत को लेकर एक पोस्ट किया इस टूइट के बाद वो टूइट पर बुरी तरह टोल हो रहे है इस टूइट में उन्होंने खिलाड़यों को धर्म को बताया राजीव सुलका ने अपने एक फोटो के साथ टूइट किया इसमें लिखा था कि एक हिंदू और दूसरा मुसल्मान दोनों इस बात से खुस है कि भारत जिद गया है अगर यही बात देश की जनता को समध में आया जाए कटर मुसलिम और हिंदू धर्म के नाम पर चल रही कुछ पाटियां की राजनिती की ही समाप्त हो जाए ट्रेक्टर पैरेट पर सरकार का मंतन गिरी मंतरी आमिसा के घर हाई लेबल मिटिंग चलने नए किर्शी कानुनों के इसकिलाब आमदोन कर रहे किसानों ने गंतनत दिवस पर देश की राजधाने दिली में ट्रेक्टर परेट निकालने का एलान किया है कापी जद्दो हज़त के बात किसानों को ट्रेक्टर परेट निकालने की इजाज़त मिल गई है दिली पुलिस और किसानों की बीच आम समाती से परेट के लिए रूट तै कर लिया गया है परेट को देखते हुए दिली पुलिस ने सुरक्षा ब्योस्ता सक्त कर दी है गिरी मंत्राले भी पूरे मामले को लेकर अलट पर है किसान परेड से पहले गिरी मंतरी अमिस्ट सा खुद त्यारियों का जायजाले रहे यूपी में राजनितिक जमीन तलासने में जूटी जदियू नितिश का तीर्या तुका बिहार के मुकमंत्री नितिश कुमार अपनी पाटी जडियू का अब उत्तर परदेश में भी विश्थार करने जा रहे है यूपी में अगले साल होने जा रहे है विधान सबा चुना और इस साल होने वाले पंचाय चुना में जडियू पूरे जोस ओ खरोस के साथ विभागिदारी करेगा जनराय करपुरी ठाकुर की जैनती पर जडियूनी यूपी की सियासत में किस्मत अजमाने का एलान किया है हालांकि इस से पहले भी 2015 में नितिश कुमार ऐसे ही यूपी में सक्रे हुए थे लेकिन बाद में चुनाओ लणने से पीचे हट गे थे एशे में सवाल उर्ता है कि जडियू वाकई शुबे में सियासी एंट्री करना चाहती है या फिर बीजेपी पर सिर्फ दबा बनाने की रननिति है खबर बंगाल से परिवारबाद पर अभिशेख बनर जी का बिजेपी को चैलेंज लाएं बिल 24 घंटे में छोड़ दूगा राजनितिक पसिम बंगाल में बिधान सबा चुनाओं से पहले राजनितिक बयानबाजिया तेज हो गई है बिजेपी के टीमसी पर परिवारबाद की राजनितिक के आरोप पर टीमसी सांसत अभिशेख बनर जी ने जबाब दिया है ममता बनर जी के भतिजे अभिशेक बनर जी ने बिजेपी को चलेंज करते हुए कहा कि जो परिवारवात की राजनितिक का आड़ोप लगा रहा है उनके खुद के परिवार से लोग राजनितिक में है भारत फ्रांस की वायू सेना का युद्धव्यास डेजर्ट नाइट 2021 का हुआ समापन इंडियन एरफोर्स और प्रेंस एरफोर्स एंड स्पेस फोर्स के एरफोर्स इस्टेशन जोधपूर में युद्धव्यास डेजर्ट नाइट 2021 में हिसा लिया अपनी तरह का पाले दुपक्ची अभ्यास में भारतिय वाई शेना के शुखई, 30, MKI और मिराज, 2000 विमानों के साथ साथ दोनों देशों के आई शेना की और चे रापेल लड़ाकों विमानों की भागिदारी ने लोर्ज फोर्स इंगेश्मेंट समेट जटिल अभ्यानों को अंजाम दिया, पियम मोदी बोले जहारखन की बेटियों तिरंदाजी में अबबल सभीता बोली देश के लिए ओलमपिक मेडल लाना चाहती हूँ, परधान मंतरी ने जहारखन की तिरंदाजी बेटी सभीता कुमारी से विडियो कारपिसी के जरिये बाद की, इस दोरान प शुरुआत में सभीता थोड़ी नर्वस नजर आई लेकिन उसने पियम के हर सवाल का जवाव दिया, उसने पियम को बताए कि उसका सपना ओलमपिक खेलने का है, पियम ने सभीता को भविस्य की सुपकावनाय देते वेका की जारकन की बेटिया तेरंदाजी में अबबल है पियम नरेंदर मोदी ने कोलकता यातरा का वीडियो किया टूइट, अनोखे अंदाज में कहा थांक्यू बंगाल, सुतंतरता सेनानी नेताजी सुबाचंदर बोश से कि 125 जहनती पर कोलकता में आयोजित कारिकरम में सामिल होने, अपधान मंत्री नरेंदर मोदी ने एक वी सामिल है जो उन्होंने कोलकता के विक्टोरिया मेमोरियाल हॉल में नेता जी को सर्दान जले आरपीत करते हुए कहे थे हम रोज ऐसे ही नियूज लाते रहेंगे यदि आपने अभी तक किली नियूज को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो पहले फटा फट सब्सक्राइब कर लें साथी ब्याल आइकन को दबा दें ताकि कोई अपडेट मीस ना हो